दोस्तो आज मैं आपके लिए एक नई रेसिपी लेके आई हूँ भिंडी चिकन उसके लिए हमने 300 ग्राम चिकन लिया है 300 ग्राम भिंडी लिया है जिसको हमने चोटे-चोटे टुकरों में धोके साफ करके काट लिया है और मसाले में हमने लाल मिर्च, धनिया, हल्दी पॉडर और दो प्यास हमने पीस लिये हैं लस्सन का पेस्ट है दो चम्मच एक प्यास हमने काट लिये हैं नमक और आधा चम्मच गरम मसाला, तीन हरी मिर्च, नीमबू और धनिया के पत्ती आप चाहे तो हरी मिर्च जादा भ पड़ेगी और आयल है अब हम पैन घरम करेंगे और हम सबसे पहले बिंडी को फ्राई करेंगे दो चम चम आयल डालेंगे और बिंडी को अच्छे से हम फ्राई करेंगे और इसके साथ ही हम हरी मिच को दो हिसे में काटके जिंडी के साथ ही डाल देंगे जिंडी को हम सौटे कर रहे हैं इसमें हमारा किपचिपापन है जिसके लिए आप उसमें मीम्बू निचोड सकती हैं अगर आपके पास मीम्बू नहीं है तो आप इमली का पानी वो यूज कर सकती है इससे बिंडी किपचिपा नहीं जाएगा फ्रेज बिंडी फ्राई होगी अब हमारी बिंडी फ्राई हो गई है अब हम इसको बोल में निकाल देंगे गास को बन कर देंगे और इसको हम बोल में निकाल देंगे फिर से हम गैस अन करेंगे और तीन से चार इस्पून हम और डालेंगे अब हम प्यास को डालेंगे प्यास को हम पूरा गोल्डन ब्राउन करेंगे प्यास हमारा ब्राउन हो गया है अब हम इसमें चिकन डालेंगे चिकन हमने बोनलेट लिया है आप चाहे तो बोन वाले भी ले सकते हैं प्यास को प्राई करेंगे तक प्राई करेंगे तक प्राई करेंगे साथ के हम लश्कन का पेस्ट डाल डेंगे अब हमारे कलर चेंज हो गया है चिकन का अब हम इसमें मसाला डालेंगे हमने दो चम्मच धनिया लिया है एक चम्मच लाल मेर्च है आधा चम्मच हल्दी और यह प्यास पिसावा इसको हम डाल देने और इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे अब हम इसमें नमक डालेंगे नमक आप अपने के हिसाब से कम ज्यादा डाल सकते हैं अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम इसमें खोड़ा पानी डाल के हमारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं और हम इसको लीड लगा देंगे इसको हम लीड लगा देंगे और पांच मिनट छोड़ देंगे चेकन हमारा हो गया है अब हम भिंडी डालेंगे अब हम इसमें भिंडी डालेंगे मेंडी डालके अच्छे से साटे करेंगे अब हम इसमें गरा मसाला डालेंगे इसको मेडियम आज पर करेंगे और सूखी रखेंगे इसलिए हम इसे दो मिनट के लिए फिर से लीड लगाएंगे कि हमारी भिंडी जल जाए फिर चला के फिर हम लीड लगाएंगे हमारी दो मिनट हो गया है अब हम इसे फिर से चलाएंगे हम इसे मेडियम आज पर रखके हर दो मिनट पर इसको चलाएंगे हमारी बिंडी बिल्कुल बन के त्यार हो गई है हम गयास बन कर देंगे यह सूखी बिल्कुल बनी है और अब हम इसको सर्फ करेंगे अब हम इसको बोल में साथ करेंगे इसको हरा धनिया से हम डेकॉरेट करेंगे अब देख सकते हैं हमारी बिंडी बिल्कुल त्यार है अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो आप लीज हमारे चानियल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें थैंक यू